आज का मार्केट जब मैंने देखा था तो पॉजिटिव में था, लगभग आधा परसेंट निफ्टी फिफ्टी पॉजिटिव में था और मिड कैप स्मॉल कैप एक परसेंट से ज़्यादा लगभग डेढ़ डेढ़ परसेंट तक पॉजिटिव में थे। तो एक जो बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं स्ट्रैटेजी के बारे में मेरे कमेंट में, मुझे पता है कि ये उनके इन्वेस्टिंग जर्नी का सबसे बड़ा मिस्टेक है लोग, लेकिन लोग इसको सुधारेंगे नहीं। मैं कितना भी बोलूँगा लेकिन लोग इसको नहीं सुधारने वाले। उनको समझ में आएगा आज से एक साल डेढ़ साल बाद कि उन्होंने अभी कितनी बड़ी गलती की और उसका कितना बड़ा उनको नुकसान हुआ, क्योंकि प्रॉफिट नहीं मिला तो उसका मतलब नुकसान ही मिला ना, जो प्रॉफिट मिल सकता था वो नहीं मिला, मतलब नुकसान हुआ। तो यहाँ पे देखो, अगर मार्केट की भी बात करते हैं तो मार्केट अभी खराब फेज से चल रहा है, इसमें कोई दो राही नहीं है। ग्लोबल रीजंस भी है और इंटरनल रीजंस भी है जिसके कारण मार्केट खराब चल रहा है। अब ऐसे में अभी पॉजिटिव में था मार्केट, हो सकता है मार्केट क्लोज होते होते फिर से निगेटिव में आ जाए, तो कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है, ना डरने वाली बात है और ना चौंकने वाली बात है कि मार्केट ओपन हुआ पॉजिटिव फिर निगेटिव क्यों हो गया। बहुत सारे लोग जो स्ट्रेटजी सोच रहे हैं कि अभी फॉलो करें, वो सोच रहे हैं कि जब भी मार्केट गिर रही है ना, अभी जितना भी पॉजिटिव में बचा है पैसा उतना निकाल लेते हैं mutual fund से, मतलब पूरा विड्रॉ कर लेते हैं अगर पॉजिटिव में है तो। और जब मार्केट वापस ऊपर आएगी, कुछ लोगों का ये कमेंट होता है कि वापस मार्केट के अंदर रिकवरी होगी तो हम investment करेंगे। भाई देखो, मैं आपसे, आप अगर यहाँ पे रहते ना और मुझसे लिखवा के लेते तो मैं लिख के भी दे देता कि 100% आप बॉटम पे बाइंग नहीं कर सकते हो। आपको नहीं पता चलेगा कि कहाँ से मार्केट के अंदर रिकवरी होगी। रिकवरी हो भी रही होगी ना, अगर वी शेप भी रिकवरी हो रही होगी, फिर भी आप सोचोगे कि ठीक है आज ऊपर गई है मार्केट, कल गिर जाएगी कहीं, परसों गिर जाएगी कहीं, और ये सोचते सोचते पच्चीस हजार पर से मार्केट अगर बीस हजार पे भी गिर के चल जाए, लेकिन फिर भी आप investment पच्चीस या छब्बीस या सत्ताईस हजार पे जाके दोबारा करोगे अगर आप अभी एग्जिट कर लोगे। कभी आप बीस इक्कीस बाईस हजार पे निफ्टी पे investment नहीं कर पाओगे, क्योंकि बीस हजार से तक गिर के अगर इक्कीस हजार आएगा, आप सोचोगे अभी गिर के उन्नीस हजार जाएगा, बाईस हजार चल जाएगा, आप सोचोगे चलो इक्कीस हजार वापस गिर के जाए तो इन्वेस्ट करूंगा। ऐसे करते करते ऐसा होगा ही नहीं कि मार्केट के लो लेवल पे आप इन्वेस्ट करोगे अगर आप पूरा एग्जिट करके और इन्वेस्ट करने की सोचो तो। मार्केट के लोअर लेवल्स पे investment तभी हो सकती है जब आप हर स्टेप पे investment करते जाओ। हर पांच परसेंट पे या तीन परसेंट पे एक टारगेट रखो, उतना गिरता है और अपना जो पैसा है उसका एक पोर्शन उसमें डालते जाओ, तभी हर लोअर लेवल पे investment हो सकती है। अगर आप यही सोच के investment करोगे कि नहीं पूरा जब नीचे गिर ही जाएगा, जहां से उठने वाला होगा वहां मैं investment करूंगा अपना पूरा पैसा, तो ये आप जिंदगी में कभी नहीं कर पाओगे। कोई नहीं कर पाया तो आप क्या कर पाओगे? क्लियर है? क्योंकि मार्केट के लेवल्स किसी को नहीं पता है, सब बस अंदाजा लगा सकते हैं। और इसीलिए मैं बार-बार कहता हूं कि अपनी एसआईपी बंद नहीं करो, पैसा पूरा विड्रॉ नहीं करो, बने रहो, एसआईपी चलने दो। अगर एक्स्ट्रा पैसा है तो लमसम डालो, नहीं है तो मत डालो।
मेजॉरिटी में लोगों की जो ये स्ट्रेटजी है कि अभी निकाल लेते हैं, जब वापस आएगी तो खरीद लेंगे, तो आप ये लिख के ले सकते हो या दिमाग में डाल ही लो कि अभी आप जितने पे लिए निकालोगे आपका पोर्टफोलियो दोबारा जब कंस्ट्रक्ट होगा, अगर आप करोगे तो इससे हायर लेवल्स पे ही आप कंस्ट्रक्ट करोगे। क्योंकि मैं ये देख रहा हूं ना, पिछले छह सात सालों से मैं यही चीजें देख रहा हूं लोगों का, हर बार ये चीजें होती है। और जो लोगों को लगता है कि मार्केट तो अब गया, खत्म हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, भाई ऐसा पहली बार नहीं हो रहा है। और ये तो छोटी मोटी करेक्शन है। अगर मार्केट के टॉप से बात करते हैं, निफ्टी के टॉप से बात करते हैं तो कितना दस परसेंट के आसपास निफ्टी गिरा होगा एवरेज। मेरा प्रॉपर स्मॉल कैप funds का पोर्टफोलियो है, मतलब स्मॉल कैप funds है, उसी के अंदर जो लार्ज कैप स्टॉक्स होंगी वो स्मॉल कैप के अंदर ही होंगी। स्मॉल कैप के अलावा और कोई फंड मैंने नहीं रखे हुए हैं। मेरा पोर्टफोलियो अपने टॉप से एट परसेंट गिरा है, आठ परसेंट गिरा है, समझ रहे हो, आठ परसेंट टॉप से गिरा है बस। तो और ये जो आठ परसेंट की गिरावट होती है ये बहुत बड़ी गिरावट नहीं होती है। अगर मेरे पास एक्स्ट्रा पैसा होगा तो मैं और डालूंगा इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाने के लिए, और नहीं होगा तो नहीं डालूंगा, बस बैठूंगा आराम से, क्योंकि पैसे तो अभी निकालने हैं नहीं। पैसे तो मतलब ऐसा कोई गोली नहीं कि इसके लिए पैसा निकालना है, जितना ज्यादा से ज्यादा बन जाए अच्छी चीज है, जब जरूरत होगी तो निकाल लेंगे। इस टाइप की सिचुएशन है। तो ऐसे में जितना इधर उधर से पैसा आता जाएगा मैं डालता जाऊंगा। ये आठ परसेंट या दस परसेंट, मान लो कल को बीस परसेंट भी गिरावट हो जाती है, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मुझे पता है कि जब रिकवरी आएगी तो इससे भी ज्यादा तेज आएगी और इससे भी ज्यादा तेजी में भागेगा मार्केट ऊपर। क्लियर है? अभी मार्केट धीरे धीरे करके गिर रहा है, थोड़ा कंसोलिडेट कर रहा है, गिर रहा है। ये आठ दस परसेंट की तो आपको नॉर्मल गिरावट है, ये नॉर्मल दिख रहा है आपको। कोई अगर एक्सट्रीम सिचुएशन अभी आ जाता है, जैसे 2020 में ही जनवरी से ही गिरावट शुरू हुई थी, बीच में कोविड वाली एक्सट्रीम सिचुएशन आई तो मार्केट में सडन क्रैश आया, तो इसके इस 10 परसेंट के गिरावट के बाद भी 20-25 परसेंट का सडन क्रैश आ सकता है और आप लोग तो भाग जाओगे, लेकिन मुझे नहीं फर्क पड़ता है इससे, क्योंकि मैंने ये सारी चीजें देख रखी हैं और मुझे पता है कि इसके बाद होना क्या है, इसके बाद क्या होना है मुझे पता है। आप लोग जो डर रहे हो या जो ये सब प्लानिंग बना रहे हो, मुझे पता है आप लोग फर्स्ट टाइम इन्वेस्टर हो, आपकी जो होल्डिंग पीरियड है वो दो साल की भी नहीं होगी, क्योंकि आपने 2022 वाले भी मार्केट सिचुएशन अगर देखी होती तो इस तरीके की बातें नहीं करते और इस तरीके का डर आपको नहीं लगता। आप लोग सारे लोग 2023 में मार्केट के अंदर में आए हो, ज्यादातर लोग 2024 में भी आए होंगे और इसी कारण से आपको परेशानी हो रही है। आपको लग रहा होगा कि मैं जब भी पैसा डालता हूं मार्केट गिरी क्यों जाता है। सबको मुझे भी लगता है कभी-कभी कि जब भी मैं डालता हूं मार्केट गिरी क्यों जाता है। अब देखो, जैसे मेरी आज एसआईपी कटी है, कल मार्केट ढाई परसेंट गिरी थी, आज ऊपर है।
एक दिन पहले अगर मेरी एसआईपी कटती तो ज़्यादा पैसा, मतलब ये लमसम के लिए मैंने एसआईपी एक ही बनाया है, मतलब लमसम कहने का मतलब एसबीआई के स्मॉल कैप में मुझे पैसा डालना था तो मैंने एक आज डाला, फिर इसको डिलीट कर दूंगा। तो तीन चार दिन पहले मैंने आज की एसआईपी सेट की थी उसमें ज्यादा पैसा डालने के लिए। क्लियर है? तो इससे डरने, घबराने या परेशान होने की जरूरत नहीं है कि मैं पैसा डालता हूं मार्केट गिर जाता है, मतलब मैं डालता हूं उस दिन तो मार्केट उठ जाता है, लेकिन उसके बाद या उससे पहले मार्केट गिरा रहता है। तो ये सब चीजें होती रहती हैं और इन सब से परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप लोग श्योरली जो लोग भी अभी एग्जिट करने वाले हैं, पूरा पैसा निकालने वाले हैं ये सोच के कि बाद में वापस खरीदेंगे, एक से डेढ़ साल में आपको पछताना पड़ेगा अगर आप मार्केट को देखते हो दोबारा। तो अगर आज के बाद देखते ही नहीं हो मार्केट को तब तो नहीं पछताना पड़ेगा। एक सिंपल सा ले लो ना आप उदाहरण, 2020 ह्यूज क्रैश, ह्यूज क्रैश, बारह हजार साढ़े बारह हजार से गिर के पचहत्तर सौ तक मार्केट गया निफ्टी, और आज उस पचहत्तर सौ से बढ़ के पच्चीस हजार तक भी गया है। ठीक है, चार पांच साल की बात है। पिछले दो साल 2022 की बात करो, अठारह हजार, सोलह हजार, अठारह हजार, लगभग साल भर तक अठारह हजार, सोलह हजार, अठारह हजार, सोलह हजार यही लेवल चल रहा था। और वही अठारह सोलह हजार वाला बढ़ के दो साल में पच्चीस हजार तक आया कि नहीं आया? तो यही होता है हर बारी जब मार्केट की का जो सेंटिमेंट खराब होता है तो ऐसा ही लगता है कि क्या हो रहा है। अब तो ऐसा सिंपल सा आप ये क्यों नहीं समझते, ये एफआई की सेलिंग या इजराइल ईरान वॉर, ये सब से बड़ी चीज थी कोविड, कोरोना, जहां पे दुनिया अपने घर के अंदर बंद हो गई थी। ये सब चीजें उसके सामने कुछ नहीं है। एफआईआई सेल कर रहे हैं क्योंकि अभी उनके लिए इंडिया की जो सिचुएशन है वो अगेंस्ट है। जैसे ही इंडिया की जो सिचुएशन होगी वो पॉजिटिव होगी, वापस वो आएंगे। एक दो क्वार्टर बीतने तो दो। मैं यही उम्मीद करूंगा जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, अगर आप मेरे साथ 2022 से मैंने वीडियो डालना स्टार्ट किया था, अगर 2022 से भी आपने जुड़े होगे मेरे साथ तो आपको पता है कि आपका कितना अच्छा पैसा mutual funds में बन चुका होगा। और जो लोग कम से कम भी 2020 से भी होंगे मार्केट में, या दो, अब उससे पहले से तो जब से हो उनका तो बहुत बेहतरीन पैसा बन ही चुका है। तो इसलिए यही मेरी छोटी सी उम्मीद है कि आप लोग अगर कोई गोल लेके, मतलब कुछ चाहते हो आप बड़ा पैसा बनाना और उसको उस उम्मीद से मार्केट के अंदर में आए हो, तो हमेशा ही जिसका भी आपने जो भी वीडियो देखा होगा, आप एक चीज आपने जरूर सुनी होगी mutual fund रिलेटेड जो वीडियो है कि इन्वेस्ट फॉर लॉन्ग टर्म। और उस लॉन्ग टर्म में ये 8-10 परसेंट की गिरावट तो कुछ भी नहीं, इससे बड़ी बड़ी गिरावट भी आएगी। सालों तक पैसा नहीं बनेगा, बस निगेटिव में रहेगा या जो है वही रहेगा। लेकिन वो लॉन्ग टर्म के बीच में ये सारी फेजेस आएंगी और उसमें आपको बैठना पड़ेगा। अगर पैसा एक्स्ट्रा नहीं है इन्वेस्ट करने के लिए है तब तो आप करोगे, लेकिन नहीं है तो शांति से बैठना पड़ेगा उस गिरावट और उस कंसोलिडेशन के फेज को झेलने के लिए।
नहीं तो पैसा नहीं बन पाएगा, चाहे आप कितना भी हाथ पैर कुछ भी मार लो, buy in exit in exit कर लो, जब तक आप शांति से बैठोगे नहीं, पैसा इन्वेस्ट करके शांति से बैठोगे नहीं आठ दस पंद्रह साल, तब तक बड़ा पैसा नहीं बनेगा।